Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम लोग स्टूडेंट्स Target IAS 2021 में Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं Current affairs की तो वो रहेंगे आपके March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के Current affairs, यानी कि March 2020 से अप्रैल 2021 के current affairs, more than one year के Current affairs हम लोग कवर अप कर रहे हैं इन द 70 Days. याद रखें, ये जो आपका प्रोग्राम लॉन्च किया गया है अभिमन्यु की तरफ से, 70 Days के अंदर हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे, यानी कि बिफोर द Prelims ऑफ 2021 आपका ये सेशन कवर अप कर लेंगे हम लोग। और अगर मैं ये सेशन की इंपॉर्टेंस की बात करूं तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि पिछले एक साल से पुराने वाले Current affairs यूपीएससी उस पर ऊपर ज़्यादा क्वेश्चंस बना रहा है। और अगर देखा जाए ये Current affair बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल भी प्ले कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पे हर एक Current affair को बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड मैनर में कवर अप कर रहे हैं। और अभी तक के अगर मैं बात करूँ 39 लेक्चर्स के अंदर हमने March, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर को कवर अप कर लिया है, यानी कि 2020 के इन मंथ्स को हमने कवर अप कर लिया है। और अगर आज हमारा फोर्टियथ लेक्चर है वो रहेगा अक्टूबर 2020 के Current affairs के बेसिस पे। और स्टूडेंट्स मैं अनाउंसमेंट करना चाहूँगा, आज हमारा लास्ट सेशन, लास्ट लेक्चर रहेगा, fortieth lecture is the last lecture based on the October 2020 current affairs, यानी कि जो हमारा अगला फोर्टी फर्स्ट लेक्चर आने वाला है वो नेक्स्ट मंथ नवंबर पे शुरू हो जाएगा। क्लियर है? तो यानी कि अक्टूबर 2020 के Current affairs के बेसिस पे आज हमारा लास्ट लेक्चर रहेगा। क्लियर है? और अगर मैं अपनी इंट्रोडक्शन दूं तो myself Karam Agarwal, I am the current affairs mentor in the Abhimanyu IAS. तो लीजिए स्टूडेंट्स, मैं शुरू करता हूं। <clears throat> तो आज की हमारी सबसे पहली न्यूज रहेगी आयुष्मान सहकार स्कीम। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी for the GS paper 2, general studies paper 2 के लिए न्यूज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहती है। तो यहाँ पे मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहला देखिए आप लोग, यहाँ पे लिखा मंत्रालय आ चुका है भारत का कि Ministry of Agriculture and the Farmers Welfare has launch, उन्होंने एक लॉन्च किया है आयुष्मान सहकार स्कीम। और ये स्कीम क्यों लॉन्च की गई, इसको लॉन्च करने की ऐसे क्या मेन ऑब्जेक्टिव से क्या मेन एम था और ये क्या अब रोल प्ले कर रही है, वो हम लोग सारा कुछ इस न्यूज़ के अंतर्गत देख लेंगे।
तो यहाँ पे लिखा ये स्कीम है to assist cooperative in creations of the health care infrastructure in the country. Basic idea क्या रहेगा आपका कि कोऑपरेटिव इन द क्रिएशन बनाना है हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को भारत के अंदर, क्लियर है। और ये जो आपकी आयुष्मान सहकार स्कीम है इसको फॉर्मुलेट कौन कर रहा है, इनकी देखरेख कौन कर रहा है ओवरऑल, अगर मैं डायरेक्टली बोल दूं मैनेज कौन कर रहा है स्टूडेंट्स, तो वो किया जा रहा है कि formulated by the National Cooperative Development Corporations and that is your NCDC. This is your important, याद रखिएगा कि formulated by the National Cooperative Development Corporations NCDC, clear. और अगर मैं यहां पे आपके लिए और देखे, देखा जाए कि NCDC was set up, NCDC was set up under, अरे जो एनसीडीसी है वो सेटअप किया गया है under an act of parliament in 1969, यानी कि कानून के द्वारा बनाई गई ये एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है for the promotion and the development of the cooperatives, okay. और ये कौन से मंत्रालय के अंडर वर्क कर रही है हमने देख भी लिया है कि ये आ रही है आपकी ministry of agriculture and the farmer welfares के अंडर ये आपका वर्क कर रही है। क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे बढ़ता हूं तो यहां पे क्या लिखा गया है कि यहां पे आगे लिखा रिसेंटली इनिशिएटिव इंक्लूड, अब जो एनसीडीसी है उसने क्या रिसेंटली स्टेप्स लिए, उस उन्होंने एक तो सहकार कॉप ट्यूब एनसीडीसी चैनल को लॉन्च किया। याद रखें सहकार कॉप ट्यूब एनसीडीसी चैनल को जो यूथ को फोकस कर रहा है, और एक है सहकार मित्रा यानी कि इंटर्नशिप प्रोग्राम को लॉन्च किया गया। क्लियर? अब स्टूडेंट्स मैं यहाँ पे थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन करना चाहूंगा about the Sahakar Cooptube NCDC channel को लेकर। तो यहाँ पे देखें आप लोग कि what do you mean by Sahakar Cooptube NCDC channel. तो देखिए सहकार कॉपट्यूब एनसीडीसी चैनल, तो देखिए नंबर वन अगर मैं यहां से शुरू करूं, यहां पे लॉन्च किया गया, launched by union minister of agriculture, एक मिनट, Union Minister of Agriculture and Farmers Welfare, correct है स्टूडेंट्स। और अगर मैं सेकंड पॉइंट देखूं, इनका एम क्या था, कहते it's aim to facilitate, to facilitate involvement of the youth. अरे हमने फोकस ही किया था कि जो आपका सहकार कोऑपरेटिव एनसीडीसी चैनल है वो यूथ को फोकस कर रहा है, बिल्कुल है ना। यूथ कहाँ पे, in the cooperative movements, in the cooperative movements, clear. और अगर फर्दर लिखा जाए स्टूडेंट्स तो यहाँ पे क्या है, जो आपका ये चैनल है, channel gives a boost to, अब यहाँ पे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा, अगर Mains के अंदर हमें इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाए आत्मनिर्भर अभियान को लेकर, यानी कि आप लोग देख सकते हैं कि आत्मनिर्भर अभियान को भी बूस्ट अप कौन दे रहा है, ये आपका एनसीडीसी चैनल दे रहा है, क्लियर है। अंडर विच, इसी के under, under which the government has announced, तो गवर्नमेंट ने यानी कि सरकार ने स्टूडेंट्स आपके लिए क्या अनाउंसमेंट किया, a series of transformative measures and sector specific financial package to help agriculture, clear है। तो ये था आपका Sahakar cooperative NCDC channel, clear students. आगे बढ़ता हूं, अब आगे देखिए यहां पे एक मिनट, यहां पे आगे क्या लिखा कि जो आपका एनसीडीसी है would extend term loans to pro prospective cooperative to tenue, to, sorry, to the tune of the 10,000 crores. अब लोन की भी बात की गई है इन द कमिंग ईयर्स, आने वाले सालों के अंदर कि any cooperative society with suitable provisions in its bylaw to undertake healthcare related activities would be able to access the NCDC funds. याद रखिएगा, क्लियर है। आगे बढ़ता हूं, <clears throat> यहां पे देखिए अब लोग, हम लोग लिखा गया कि जो आपका एनसीडीसी है, assistance will flow either through the state government या फिर यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेटिव, यानी कि इनका क्या बोलना है एनसीडीसी की तरफ से कि असिस्टेंट या तो भारत के कोई, कोई भी राज्य सरकार से आएगी या फिर एक पर्टिकुलर यूनियन टेरिटरी के एडमिनिस्ट्रेशन से आएगी या फिर directly to the eligible cooperatives, clear.
आगे लिखा गया कि अब ये जो आपकी आयुष्मान सहकार स्कीम है ये क्या प्रोवाइड कर रही है, ये स्टूडेंट्स आपको प्रोवाइड इवन कर रही है वर्किंग कैपिटल। याद रखें ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा कि हमें वर्किंग कैपिटल भी प्रोवाइड किया जा रहा है और एंड मार्जिन मनी इंपॉर्टेंट रहेगा, मार्जिन मनी और वर्किंग कैपिटल प्रोवाइड करवा रही है हमें, क्यों? टू मीट ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स। याद रखें ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स के लिए। फर्दर अगर बात की जाए, ये आपकी स्कीम प्रोवाइड करवा रही है interest subventions of 1% to the women majority cooperative, यानी कि फर्दर ये वर्किंग कैपिटल और मार्जिन मनी तो प्रोवाइड करवा ही रही थी, आपको interest subvention of 1% women majority को ये प्रोवाइड करवा रही है। क्लियर? कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखिएगा। आगे बढ़ता हूं तो यहां पे क्या लिखा गया कि it has comprehensive approach. अब इनका कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच कहां कहां पे है, एक तो हॉस्पिटल्स के अंदर, हेल्थ केयर के अंदर, medical education, nursing education, paramedical education, health insurance and the holistic health system such as AYUSH. Clear? जो हमने आयुष्मान भारत स्कीम के अंतर्गत भी देखा हुआ ये सारा कुछ। क्लियर है? आगे बढ़ता हूं मैं यहाँ पे। यहाँ पे आगे क्या लिखा स्टूडेंट्स, आगे फर्दर लिखा कि there are 52 hospitals across the country run by the cooperatives. की पूरे भारत के अंदर टोटल की अगर मैं बात करूं तो 52 हॉस्पिटल्स चला रही है भारत सरकार, और ये किसके अंदर आ गए, आयुष्मान स्कीम के अंदर आ रहे थे जो आपके, कि they have cumulative bed strength of more than 5000 और the scheme would give a boost to provision of healthcare services by cooperative. Again important for the prelim perspective. Clear है स्टूडेंट्स? आगे बढ़ूं तो आगे क्या लिखा कि जो आपकी ये स्कीम है, scheme align itself with the focus of national health policy. अरे ये स्कीम ने अपने आप को जोड़ भी लिया नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017 के अंतर्गत। और क्या कवर किया गया कि जो आपका हेल्थ सिस्टम है in all their dimensions, health system सारे के सारे डायमेंशंस को लेकर investment in health, organization of the healthcare services, access to the technologies, development of the human resources, encouragement of the medical pluralism, affordable healthcare to the farmers, etc. Clear? आप फोकस करें, ध्यान दें, यहाँ पे नेशनल हेल्थ पॉलिसी को भी इंक्लूड कर लिया गया अब तो। ओके, मैं आगे फर्दर चलता हूं स्टूडेंट्स।
यहां पे आगे फर्दर लिखा कि इट इज इन लाइन। अब ये जो आपकी स्कीम है सहकार स्कीम, ये किस कौन से दिशा में, किस डायरेक्शन में, किसको फॉलो कर रही है और किसके लाइन में है? In line with the national digital health mission. Important, clear, and would bring transformation in the rural areas. Rural areas के अंदर ये चेंज लेकर आ रही है आपकी सहकार स्कीम, क्योंकि ये कौन से लाइंस को कौन किसको फॉलो कर रही है, ये फॉलो कर रही है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन को। काफी इंपॉर्टेंट रहेगा स्टूडेंट्स, ये आपका Mains के अंदर इस तरीके का क्वेश्चन आपको अगर पूछा जा सकता है कि रूरल डेवलपमेंट को लेकर हम लोग क्या देख रहे हैं, जैसे कि अभी कोविड नाइन्टीन आ रहा है, कि बोला गया है कि अगर रूरल एरियाज में ये कोविड अगर बहुत ज़्यादा अपना स्प्रेड होता है तो क्या हम लोग आ, उसको स्प्रेड को ओवर ओवरकम करने के लिए, रोकने के लिए क्या स्टेप्स लेकर आ सकते हैं, तो ये हमारे पास सहकार स्कीम वहां पे मददगार रहेगी। क्लियर है? आगे बढ़ता हूं। अब कोऑपरेटिव का मतलब क्या रहता है स्टूडेंट्स, तो लिखा गया कि according to the international labour organisation, अगर मैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंगली बात की जाए तो cooperative is an autonomous association. याद रखें उनके द्वारा, आईएलओ के द्वारा ये एक ऑटोनॉमस एसोसिएशन है पर्सन्स की, united voluntarily to meet their common economic, social and the cultural needs. यहाँ पे मैं अब इंपॉर्टेंट मार्क करने जा रहा हूं कि जो आपकी कोऑपरेटिव्स है ना, वो किस चीज को लेकर डिस्कशंस चलती है वहां पे, economic, social and the cultural needs को लेकर। याद रखें यही चीजें ना, ये कुछ ऐसे वर्ड्स रहते हैं जो क्रक्स होते हैं, और वो क्रक्स ये तीन वर्ड्स हैं, and aspiration through a jointly owned and democratically controlled enterprises. Clear है? So this is the basic definition students of the cooperatives. Okay, मैं आगे अगर फर्दर बात करूं कि अब ये स्कीम को लेकर related provisions of the Indian constitution की भारत के संविधान में इसके प्रोविजंस क्या क्या हैं, तो देखें <clears throat> क्या लिखा। अब कॉन्स्टिट्यूशनल है नाइंटी सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट 2011 के, आई एम सॉरी, अंतर्गत, कि नाइंटी सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट 2011 के अंतर्गत क्या हुआ, वहां पे ऐड किया गया पार्ट 9, राइट है, after the part 11, sorry 9A, part sorry 9B को ऐड किया गया आफ्टर द 9A। 9A किसके लिए, म्यूनिसिपल्स के लिए है, regarding the cooperative working in India. मैं यहां पे Prelims के लिए ये इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, याद रखेगा। क्लियर। अब आगे या, लिखा कि जो आपका ये वर्ड है cooperative was added after the union and the associations. याद रखें यूनियन एंड एसोसिएशन के बाद इसको ऐड किया गया इन द आर्टिकल 91 क्लॉज 1 के अंदर under the part 3 of the constitution of India. Correct है।
और क्या लिखा गया कि दिस अनेबल, अब ये हमें क्या चीज प्रोवाइड करवा रहा है कि पूरे भारत के नागरिकों के लिए to form the cooperative by giving it the status of the fundamental right of the citizen, यानी कि अब भारत के नागरिक कोऑपरेटिव सोसाइटी बना सकते हैं। जी बिल्कुल, अब जो कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाते हैं उनको मौलिक अधिकार का दर्जा दिया गया है। क्लियर? तो ये था provision in the Indian constitution. Okay, आगे मैं लिखा गया कि अब एक नया आर्टिकल आया, article 43 B was added in the directive principle of the state policy, यानी कि डीपीएसपी के अंतर्गत भी इसको यहां पे क्या किया गया, इसकी इंट्रोडक्शन दिया गया कि पार्ट 4 के अंदर regarding the promotion of the cooperative societies. ये दोनों पॉइंट्स आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि बैकग्राउंड बता रहे हैं ये न्यूज को लेकर। क्लियर है? ये बैकग्राउंड है किसको लेकर, कोऑपरेटिव को लेकर। वो कोऑपरेटिव जो आयुष्मान सहकार स्कीम के अंदर काफी ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रही है। क्लियर? चलें आगे। अब स्टूडेंट्स हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहती है कि in house procedure against जजेस ऑफ हायर जुडिशरी। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा जीएस पेपर 2 के लिए। सो शैल वी स्टार्ट? अब देखिए यहां पे in letter to the chief justice of India, Andhra Pradesh chief minister has announced. तो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने क्या अनाउंस कर दिया कि सुप्रीम कोर्ट जज कौन से, justice N V Raman and some जजेस of the Andhra Pradesh high court of misconduct, corruption and political bias. तो ये है आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर्स के द्वारा लगाए गए एलिगेशंस अगेंस्ट द जजेस of the Supreme Court and some जजेस of the high court of Andhra Pradesh. Clear है? और वो बेसिस क्या रखे गए, misconduct, corruption and the political bias. Clear है? तो तभी ये न्यूज आई है हमारे पास। तो पढ़ते हैं इस न्यूज के बारे में। यहां पे लिखा गया कि the constitution of India protect the independency of the जज। और यहां पे एक चीज बोली गई है कि ये बेसिक भी है, हम लोग पढ़ते भी हैं इसको, कि जो भारत का संविधान है वो क्या बोलता है कि जो जुडिशरी है वो इंडिपेंडेंट है, वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। इंडिपेंडेंस ऑफ द जजेस of high courts and the supreme courts by making them removable only through a process of impeachment. यानी कि ये चीज़ आपको लो, लोगों के लिए Prelims के लिए इंपॉर्टेंट रहती है या फिर स्टेट सिविल सर्विसेज के लिए भी इंपॉर्टेंट रहती है कि सिर्फ जजेस of supreme court and the high court अगर हम लोगों ने उनको रिमूव करना है सो सिर्फ आप लोग इंपीचमेंट के थ्रू ही कर सकते हो। याद रखें इंपीचमेंट काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। क्लियर?
यानी कि आर्टिकल 121 and the 211 expressly bars the parliament and the state legislature from discussing the misconduct of the जजेस। क्लियर? अब आगे क्या लिखा आर्टिकल 121 के अंदर कि जो आपकी स्टेट्स हैं, that no discussion shall be taken place in the parliament with respect to the conduct of any जज of the Supreme Court और ऑफ the High Court. यहां पे बोला गया कि आर्टिकल 121 के तहत, ठीक है, no discussion shall be taken place in the parliament, किसके रिगार्डिंग, जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट और the High Court in the discharge of the duties except upon a motion for the removal of the जजेस। जब तक मोशन पास नहीं किया जाता रिमूवल ऑफ जजेस का, तब तक हम लोग डिस्कशन नहीं कर पाएंगे। क्लियर है? ये लिखा गया आर्टिकल 121 में। और यहां पे दूसरा आर्टिकल जो 211 है वो क्या बोलते हैं कि no discussion shall be taken place in the legislature of the state, यानी कि हर स्टेट के लेजिस्लेचर असेंबली में हम लोग डिस्कशन नहीं कर सकते with respect to the conduct of any जज of the Supreme Court और of the High Court in the discharge of their duties. Correct? तो 121 बोल रहा है पार्लियामेंट और राज्यसभा, राज्यसभा या फिर लोकसभा में, और सिमिलरली आर्टिकल 211 बोल रहा है in the state legislative assembly में। क्लियर है? तो यहां पे लिखा however the Andhra Pradesh chief minister has not made the allegations against the जजेस in the legislative assembly and therefore the bar under the 211 is not attracted. Clear? अब आगे क्या लिखा, अब आगे देखिए यहां पे लिखा हाउएवर जनरली, अब ऐसे allegations against the जजेस are not made publicly and since it may cast the aspersions on the credibility of the judiciary. Correct? अब केसेस क्या हैं, cases of misconduct of the जजेस। तो यहां पे बोला गया अ जज can be removed from the office on the grounds of proved misbehaviour और द इनकैपेसिटी। यानी कि अब अगर हम लोग मिसकंडक्ट की बात करें तो वो एक आधार रखा जाएगा कि अगर जज को हमने रिमूव करना है वो रहेगा मिसबिहेवियर या फिर इनकैपेसिटी। और इवन लिखा गया however not all the forms of misbehaviour will warrant the removal, यानी कि हर तरह का मिसबिहेवियर हमें ये नहीं बोलता है कि आप लोग वारंट रिमूवल कर दें।
क्लियर? और there could be other kinds of impropriety too. Even there are times when serious complaints, sorry, complaints of the misconduct are made and the Chief Justice of India is called upon to examine them. Since 1997, judges have adopted a, an in-house procedure for the inquiry into such charges. Important है, यानी कि इन हाउस प्रोसीजर शुरू किया जाता है, वो जज कर सकता है अगर कोई भी दैट पर्टिकुलर जज के अगेंस्ट इंक्वायरी बैठ चुकी है। क्लियर है? आगे लिखा इन हाउस प्रोसीजर होता क्या है, तो स्टूडेंट्स यहां पे देखिए कि what do you mean by in house procedure. देखें यहां पे लिखा गया under the in house procedure when a complaint is received against a high court judge, ठीक है, the Chief Justice of India should decide if the issue is frivolous or serious, okay, और if a deeper probe is considered necessary, अगर बहुत गहराई तक इन्वेस्टिगेशन की प्रोब की जरूरत है, then both the complaint and the judge's response along with the High Court's Chief Justice comments are recorded for the further actions. Even that particular High Court के Chief Justice of High Court का भी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया जाता है। क्लियर है? तो ये था इन द हाउस प्रोसीजर। अब अगर मैं बात करूं आउटकम्स, जब इसके रिजल्ट्स आते हैं of the in house procedures के, तो वहां पे देखिए लिखा गया if the committee find substances in the charges it can given two kinds of recommendations. अगर कमेटी को कुछ ऐसा लगता है तो वो दो तरह के रिकमेंडेशन दे सकते हैं, जिसके अंदर वन रहेगा, one that misconduct is serious enough to require removal from the office, या तो फिर वो बोल देंगे कि मिसकंडक्ट इतना सीरियस था कि रिमूवल पॉसिबल है जज का, I am sorry, और that it is not serious enough to warrant removal. या दूसरा रिकमेंडेशन ये हो सकता है कि इतना भी सीरियस मिसकंडक्ट नहीं था कि वो जज, पर्टिकुलर जज के अगेंस्ट हम लोग रिमूवल का प्रोसीजर स्टार्ट कर पाए। क्लियर है? तो लिखा if the misconduct involve removal of the जजेस, अगर मिसकंडक्ट होता है तो रिमूवल ऑफ जजेस भी होंगे, then the जजेस consider sorry concerned will be urged to resign, या फिर वो जज को एक क्या किया जाता है कि वो या तो जज खुद ब खुद रिजाइन कर दे और seek voluntary retirement. If the जज इज अनविलिंग, अगर जज अनविलिंग है to quit, the chief justice of high court concerned would be asked to withdraw the judicial work from him. Correct? तो ये है outcomes of in house procedure.
अब लिखा गया कि procedure in case of chief justice of high high court या फिर जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, यानी कि अगर यही सेम मिसकंडक्ट के चार्जेस अगर chief justice of high court या फिर जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट के अगेंस्ट आते हैं तो क्या चीज होती है। तो लिखा गया if the case is against a high court chief justice या फिर the same procedure is followed as that of the जज ऑफ हाई कोर्ट, बिल्कुल ठीक है। But the probe committee comprises, but अगर सुप्रीम, सॉरी सुप्रीम कोर्ट का जज है या फिर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं तो वहां पे कमेटी जो संगठित की जाती है, the committee comprises a supreme court जज and the two chief justice. Clear है? और if a supreme court जज फेसेस सच चार्जेस, अगर सुप्रीम कोर्ट के जज ये चार्जेस को फेस करते हैं तो the in house panel will comprises three supreme court जजेस। Okay, all in-house procedure does not give any separate provision to deal with the complaint against the Chief Justice of India. अगर Chief Justice of India के अगेंस्ट भी ऐसे चार्जेस लगते हैं तो यहाँ पे पर्टिकुलरली मेंशन किया गया है कि does not give any separate provision, अभी कोई सेपरेट प्रोविजन नहीं दिया जाएगा to deal with such complaints against the CJI. Correct है स्टूडेंट्स, यहां तक आगे बढ़ सकता हूं मैं। अब हमारा अगला न्यूज रहेगा आज का, हमारी नेक्स्ट न्यूज आ रही है T tsunami early warning system in India. तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जीएस पेपर वन के लिए एंड जीएस पेपर थ्री के लिए। क्लियर है स्टूडेंट्स? मैं आपसे यहाँ पे एक डिस्कशन करना चाहूँगा, एक अनाउंसमेंट भी करना चाहूँगा कुछ नए लर्नर्स के लिए। जो भी लर्नर मेरा पहली बार आज सेशन देख रहा है तो आज उनसे एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसको कॉन्टिन्यूटी में देखें, जो पिछले आपके सेशंस मिस हो चुके हैं वो रिकॉर्डेड आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे, उसको भी देखिए आप लोग, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले हैं। और दूसरा, अगर मैं बात करूं PDF की तो आपको हर एक सेशन का PDF मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक प्रोवाइड है। क्लियर है? और यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि हम लोग हर एक न्यूज़ में कुछ डाटा ऐड ऑन करते हैं, अगर नेसेसरी रहता है हमारे लिए तो वो भी आप लोग उसको प्लीज़ या तो नोट डाउन कर लिया कीजिए या फिर उसका स्क्रीनशॉट ले लिया कीजिए। और अगर मैं बात करूं ये न्यूज़ की करंटली की T tsunami early warning system in India, जो आपको जीएस वन और थ्री में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ पे मैं आपको पहली अनाउंसमेंट कर देता हूँ। ये यहाँ पे मैं थोड़ा सा स्लो पढ़ाऊंगा क्योंकि इंपॉर्टेंट रहता है और ये काफ़ी लंबा भी चलेगा। क्लियर है? इसके अंदर हम डाटा भी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड ऑन करेंगे। तो मैं शुरू करता हूं।
यहां पे लिखा according to the experts from the Indian National Centre for Ocean Information System, that is your INCOIS। मैं इसको लास्ट में डिस्कस करूंगा आपके साथ, डेफिनेशन भी दूंगा कि ये Indian National Centre for the Ocean Information System क्या चीज है। कि India is much safer against the T tsunami threats than it was in 2004, यानी कि भारत अब काफी ज्यादा सेफ है against the T tsunami threats जो हमने 2004 में फेस किया था। क्यों? क्योंकि due to the establishment of the state of the art T tsunami early warning system at the INCOIS। Clear है? और ये हमने हैदराबाद में लगाया हुआ है, याद रखें। और अगर देखा जाए यहाँ पे क्या बोला कि the Indian T tsunami early warning system जो ITEWS है उसको एस्टैब्लिश गठित किया गया था 2007 में, यानी कि 2007 में हमने इसको एस्टैब्लिश किया था। एंड is based at, अब ये कहां पे बेस्ड है? बेस्ड एट और operated by the INCOIS at Hyderabad. Important है सर, ये आपका स्टूडेंट्स प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा। क्लियर है? मैं आगे बढ़ता हूं। अब आगे क्या लिखा कि it is an integrated efforts, ये एक इंटीग्रेटेड एफर्ट्स हैं किसके? याद रखें, इन मतलब धीरे धीरे बारीक बारीक से छोटे छोटे एफर्ट सभी ने लगाए। वो डिपार्टमेंट्स कौन कौन से हैं? वो हैं organisations including department of space यानी कि डॉस का, फिर आता है आपका department of science and technology DST का, फिर आता है council of scientific and industrial research यानी कि CSIR, clear है। फिर आता है SOI यानी कि survey of India SOI, and then most important National Institute of Ocean and Technology यानी कि NIOT, clear है। ये चीज आप लोग थोड़ा सा फोकस करके रखिएगा कि इनका कोलैबोरेटेड है, इन्होंने धीरे धीरे अपने इंटीग्रेटेड एफर्ट से हमने ये एस्टैब्लिश किया था इंडिया का early warning T tsunami system at Hyderabad जो एस्टैब्लिश किया गया 2007 में, करेक्ट। आगे लिखा गया कि जो Indian T tsunami early warning system है वो क्या कंप्राइज करता है? Real time network of the seismic station. Seismic क्या चीज होती है याद रखें स्टूडेंट, सिज्मिक वेव होती है और ये दो तरह की रहती है, एक होता है बॉडी वेव, एक होता है सरफेस वेव। बॉडी वेव आगे फर्दर दो में डिवाइड होती है, पी वेव और एस वेव, जो हमने ज्योग्राफी के जीएस पार्ट में देखा हुआ है। मैं आर आपको ये होप करूंगा कि आपको ये इसका नॉलेज होगा, क्लियर है। और tide gauges and a 24/7 operational T tsunami warning system, sorry warning center to detect T tsunami genic earthquakes या फिर to monitor the T tsunamis and to provide the timely advisories to vulnerable communities. Clear है?
आगे लिखूं, और अगर मैं यहां पे लिखूं ना why we use the word T, हमने सुनामी के आगे टी क्यों लिखा? क्योंकि एक जापानीज वर्ड है जिसका मतलब क्या रहता है, ऑन कमिंग ओशियनिक वेव्स। याद रखें टी सुनामी का मतलब क्या होता है, एक जापानीज वर्ड है ऑन कमिंग सुना ओशियनिक वेव्स, इसका मतलब रहता है, ठीक है। आगे चलते हैं। यहां पे लिखा गया कि Indian scientist can detect large under sea earthquakes in the Indian Ocean, यानी कि अब इसकी मदद से हम लोग जो डीप ओशंस के अंदर अर्थक्वेक आते हैं उसको भी डिटेक्ट कर सकते हैं in the Indian Ocean. Clear है? In real time and provide a T tsunami warning in the 10 to 20 minutes after the earthquake occurs. Correct है स्टूडेंट्स, यहां तक कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़े, यहां पे अब आगे फोकस कीजिए, क्या लिखा कि India is among the first few centres to introduce the quantitative T tsunami forecast. Correct है? अब क्या चीज है, देखिए यहां पे कि एक मिनट, यहां पे लिखा गया कि इंटरगवर्नमेंटल ओशियनोग्राफिक कमीशन आईओसी जो यूनेस्को का है, जिसको बोला गया UNESCO IOC accredited Indian T tsunami early warning centre as T tsunami service provider. उन्होंने टीएसपी बोल दिया किसको? For the 28 Indian Ocean rim countries को। याद रखें इंडियन ओशियन रिम कंट्रीज क्या चीज है, हम लोग पढ़ते भी हैं कि इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन बोला जाता है, along with Indonesia, Australia in 2011 for issuing the regional warnings. Clear है? अब स्टूडेंट्स यहां पे हम लोग डाटा ऐड ऑन करेंगे इंडियन ओशियन रिम्स का। क्लियर है? तो ये एक एसोसिएशन है, देखिए आप लोग, मैं लिखता हूं इंडियन ओशियन रिम के बारे में, तो देखिए लिखा गया ये गठित की गई थी 1997 में, ठीक है, and is a regional forum that seeks to build and expand understanding and mutually beneficial cooperations. So students, this is your Indian Ocean Rim Association. और यहाँ पे याद रखें इसके 22 मेंबर्स हैं। स्टूडेंट्स याद रखें इसके 22 मेंबर्स हैं, वो भी मैं आज ही अभी यहाँ पे आपको लिखवाऊंगा, बट उससे पहले एक चीज मैं आपको लिखवाना चाहूंगा, डिस्कशन करना चाहूंगा कि इसके जो सेक्रेटरीट्स हैं, it's secretariat is based in Cyber City, कहां पे वो इबेने, वो कहां पे मॉरिशस में। क्लियर, कोई डाउट तो नहीं है। अब हम लोग इसको देखते हैं 22 मेंबर्स, क्लियर है। तो यहां पे जो लिखा है ना इंडियन ओशन रिम कंट्रीज, तो मैं उसको अब डिस्कस कर, करना चाहूंगा आप लोगों के साथ। तो देखें कौन कौन से 22 कंट्रीज हैं, उसके ऊपर हम लोग अब चर्चा करते हैं थोड़ा सा। नंबर 1 देख लीजिए, एक तो आपका ऑस्ट्रेलिया मेंबर है rim, Indian Ocean Rim Association का, बांग्लादेश, कॉमरोस, इंडिया खुद भी है इसका मेंबर, बिल्कुल है जी, Maldives, Indonesia, Iran, Kenya, Madagascar. Students Madagascar कहां पे है? मेडागास्कर आपको अफ्रीका के पास मिल जाएगा, ईस्ट ऑफ अफ्रीका पे मिलेगा जी बिल्कुल। मलेशिया, मॉरिशियस, मोजाम्बिक्यू, मोजाम्बिक्यू कहां देखने को मिल जाएगा? Again east coast of Africa में, नियर द मेडागास्कर, क्लियर है। ओमान, अरब कंट्रीज आ गए हैं अब आपके, Seychelles, Singapore, Somalia, South Africa, Sri Lanka, Tanzania, clear है। साउथ अफ्रीका आ गया, तंजानिया आ रहा है, श्रीलंका आ रहा है, यूएई यानी कि दुबई भी आ गया, यमन भी आ गया यहाँ पे, क्लियर है। तो these are the 22 countries of the Indian Ocean Rim Association, clear है स्टूडेंट्स। आगे बढ़ते हैं।
तो यहां पे क्या लिखा गया, अब फोकस रखना है कहां पे, focus in the recent times has been on enhancing the community awareness. याद रखें ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम पर्सपेक्टिव से स्टूडेंट्स की, किसके लिए, कम्युनिटी के अवेयरनेस के लिए और उसके रिस्पॉन्स के लिए, through several capacity building activities, even biennial Indian Ocean wide T tsunami drills, correct है, and piloting of the UNESCO Indian Ocean Commission T tsunami ready initiatives. Clear? तो ये चीज आपके लिए प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। क्लियर? आगे लिखते हैं कि जो आपका टी सुनामी है, ready is a community performance based programme to promote T tsunami preparedness. वो टी सुनामी प्रिपेयर्डनेस को हमें अलर्ट करता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे पिक्चर के अंदर भी। क्लियर है? Through active collaboration of public, community leaders and national and local emergency management agencies, यानी कि हमें प्रिपेयर्डनेस करने के लिए टाइम मिल जाता है, और वो प्रिपेयर्डनेस कौन करेगा, या तो पब्लिक, कम्युनिटी लीडर्स, नेशनल और, अ, लोकल इमरजेंसी जो मैनेजमेंट एजेंसीज हैं। क्लियर है? और लिखा गया the main objective of this programme. अब यहां पे इसका फिर से क्रक्स आ रहा है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव आ रहा है, मेन एम आ गया कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव है ये प्रोग्राम का is to improve coastal community preparedness. Most important कि हमने समुंदर तट पे, समुंदर तट पे क्या प्रिपेयर्डनेस करनी है, जैसा कि महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, यहाँ पे आंध्रा, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, ये कोस्टल एरियाज वाले आपके राज्य हैं, स्टेट्स हैं, तो ये क्या प्रिपेयर्डनेस करेंगे for the T tsunami emergencies, even Gujarat भी, to minimise the loss of life and property and to ensure a structural and the systematic approach in the building community, building community preparedness through fulfilling the best practice indicators. Correct है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़ता हूं तो यहां पे लिखा गया कि टू विलेजेस ऑफ ओडिशा, एक है आपका वेंकटा रायपुर इन गंजम डिस्ट्रिक्ट, याद रखेगा Venkata Raipur in the Ganjam district and the Nolia Sahi in the Jagat Singhapur district are now T tsunami readies, important for the prelim perspective. याद रखें यहां पे ये चीज पूछी जा सकती है सिविल सर्विसेज Prelims में। क्लियर है? आगे बढ़ता हूं, अब मैं यहां पे डिस्कस करता हूं what do you mean by INCOIS। तो स्टूडेंट्स यहां पे आप देख पा रहे हैं कि जो आपका सुनामी अलर्ट सिस्टम है वो कैसे काम करता है। अगर ये अलर्ट जनरेट करेगा, ये With the help of satellite, और सैटेलाइट हमें डाटा ट्रांसमिट कर देगी हमारे ऑपरेटिंग सेंटर्स के अंदर। और बिल्कुल बीनीथ मतलब ओशनिक क्रस्ट पे क्या रखा होता है, under water earthquake detected by the pressure sensors, data transfer to the surface buoy. Clear है? तो ये है प्रोसेस। अब पढ़ते हैं इसको NICOIS के बारे में। तो देखें, ये एस्टैब्लिश किया गया था 1999 में एज एन ऑटोनॉमस बॉडी। अब कौन से मंत्रालय के अंदर आता है? ये आता है ministry of earth science. Clear? अब आपका NICOIS through Indian T tsunami early warning centre है, इज द नोडल एजेंसी। ये एक नोडल एजेंसी की तरह काम कर रहा है। क्यों? To provide the T tsunami advisories to India, यानी कि हमें अर्ली पहले ही जागरूकता हो जाएगी कि सुनामीज आने वाली हैं। क्लियर है? इट इज कोऑर्डिनेटिंग विद, अब ये किससे कोऑर्डिनेट कर रहा है? Coordinating with the disasters management officials for implementation of T tsunami ready programme in India. Correct? ये चीज इंपॉर्टेंट है, हम लोग ये चीज अपने एग्जामिनेशन में लिख सकते हैं। ओके, और आगे लिखा कि अब ये क्या कंडक्ट करवाते हैं, it conduct IOW waves, clear, T tsunami mock exercises biannually to strengthen the readiness to handle the emergency situations with the stakeholders. Correct है स्टूडेंट्स यहां तक? चलें आगे। अब पढ़ते हैं, यहां पे लिखा कि INCOIS also identify the potential fishing zones. Important again, ये potential fishing zone को भी डिटेक्ट कर रहा है for the fisherman community. Clear? It has also made improvement in overcoming the cloud cover through usage of the geostationary satellites. Even ये cloud cover को भी डिटेक्ट कर लेता है with the help of the geostationary satellites and numerical modeling. Important रहेगा स्टूडेंट्स ये वाला आपके लिए। क्लियर? यानी कि क्लाइमेटोलॉजी के अंदर भी हम लोग इसकी मदद ले रहे हैं और ये दे भी रहा है बहुत इजीली, बहुत अच्छे एफिशिएंसी से। क्लियर है ना? और आगे लिखा कि it also partner with the Indian Space Research Organisation, ISRO के साथ भी है, even Airport Authority of India के साथ भी ये कोलैबोरेटेड है। क्यों ये एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ क्यों है? क्योंकि यहां पे लिखा है क्लाउड कवर के बारे में। क्लियर है ना? To develop a satellite based message broadcasting services through the indigenous navigational satellite communication system NavIC. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? बढ़े आगे, आगे चलते हैं। अब टी सुनामी क्या चीज है स्टूडेंट्स? यहां पे मैंने जो आपके लिए मैप यहां पे यूज किया है ना, तो आप फोकस कीजिए जो रेड स्पॉट्स है ना, यानी कि ये वाला, ये क्या है? टी सुनामी टेस्ट साइट्स हैं आपकी। और जो blue dot, sorry light yellow dots हैं, this these are your sea level stations. Correct है? कोई डाउट तो नहीं है? पढ़ें आगे।
तो देखें टी सुनामीज लिखा गया, these are a series of wave, ये एक सीरीज ऑफ वेव है जो यूजुअली जनरेट किया जाता है by the movement of the sea floor. Tectonic plate theory का कंसेप्ट याद रखिए, सी फ्लोर स्प्रेडिंग का, movement of the sea floor है, क्लियर है। और क्या बोला कि these movements are caused by, अब ये जो मूवमेंट्स है वो कॉज की जाती हैं by the different types of the geophysical phenomena, याद रखें such as earthquakes, landslides and the volcanic eruptions, correct है। आगे बढ़ा जाए कि लिखा गया, हम मैंने तो ये आपको पहले डिस्कस कर लिया था कि जो आपका ये वर्ड टी सुनामी है एक जापानीज वर्ड है जो रिप्रेजेंट करता है टू करेक्टर्स को, यानी कि टी सु मतलब हार्बर एंड नामी मतलब वेव्स, यानी कि ऑन कमिंग ओशियनिक वेव्स जो आपके समुद्र तट पे आ रहे हैं। क्लियर, इंपॉर्टेंट रख लीजिए इसको, इसको भी आप लोग इंपॉर्टेंट में रखिए। क्लियर है स्टूडेंट्स, कोई डाउट तो नहीं है? आगे चलें, नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास कि द टी सुनामी वेव, जो आपका टी सुनामी वेव है वो बिहेव करती है very differently in the deep water than in the shallow water. Different है डीप वाटर में और शैलो वाटर वाटर में, क्यों? क्योंकि उसकी जो स्पीड है वो रिलेट करती है वाटर डेप्थ से। क्लियर? आगे इसकी जो फ्रीक्वेंटली है, जो फ्रीक्वेंसी है कि they frequently occur in the Pacific, whereas dense oceanic plates slide under the lighter continental plates. अब यहाँ पे प्लेट टेक्टोनिक्स की बात कर ली गई है कि जो हैवी प्लेट होती है वो हमेशा सबमर्ज करती है, बीनीथ करती है under the lighter continental plate. तो वो चीज यहाँ पे बताई गई है कि जब ये दोनों plates frequently they provide a vertical movement, बिल्कुल ठीक है, of the sea floor that allow a quick and efficient transfer of energy from the solid earth to the oceans. अरे सिंपल कंसेप्ट है स्टूडेंट्स, बिल्कुल जैसे अर्थक्वेक आता है, क्लियर है, ये हमने टेक्टोनिक प्लेट थ्योरी के अंदर बहुत अच्छे से पढ़ा भी है, क्लियर है। आगे चलते हैं, अब हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहती है extension of the ESI scheme in the Arunachal Pradesh. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जीएस पेपर टू के लिए। शुरू करूं तो लीजिए स्टूडेंट्स, हम शुरू करते हैं आज की न्यूज। देखें एक मिनट, तो क्या लिखा गया कि द सेंट्रल गवर्नमेंट, भारत सरकार ने एक्सटेंड कर दिया एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस स्कीम को। कहां पे? अरुणाचल प्रदेश के अंदर। याद रखें अरुणाचल प्रदेश के अंदर एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस स्कीम को एक्सटेंड कर दिया गया है। Clear? With efforts from 1 November 2020, यानी कि कब से? With the effect of 1 November 2020 से। क्लियर है? और क्या लिखा कि जो आपका एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस स्कीम है वो स्टैंड करती है इंप्लीमेंटेड इन द 586 डिस्ट्रिक्ट्स में अरुणाचल प्रदेश के, sorry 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 in all the states and the union territories except the Lakshadweep, सिर्फ लक्षद्वीप को छोड़ दिया गया स्टूडेंट्स। क्लियर है? Not in only Arunachal Pradesh, ये तो सिर्फ एक्सटेंड किया गया वहां पे। ओके, आगे फर्दर लिखा कि इंटीग्रेटेड सोशल सिक्योरिटी स्कीम वो क्या चीज है, यानी कि जहां पे एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस स्कीम है वो प्रोवाइड करती है सोशल प्रोटेक्शन, किसका? एक वर्कर का, एक मजदूर का, एंड देयर डिपेंडेंट्स, उसके ऊपर जो डिपेंड उसकी फैमिली है, and in the organised sectors in the contingencies such as a sickness, maternity and death, यानी कि किसको कवर अप कर रही है? सिकनेस को, मैटरनिटी लीव्स एंड डेथ को, या फिर disablement due to an employment injury, या फिर काम करते वक्त कोई डिसेबिलिटी कॉज हो जाए, और ऑक्यूपेशनल हैजार्ड्स। ओके, तो यहां पे लिखा जो आपका एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस है 1948 में था, is applicable to factories, okay, and notified the establishment in an implemented areas employing 10 or more employees for the wage, यानी कि जहां पे 10 से ज्यादा लेबर वर्कर्स काम कर रहे हैं वहां पे employees state insurance scheme apply की जा सकती है। क्लियर है? और करनी भी है वहां पे। फर्दर द अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट्स, यहां पे देखिए द अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट यानी कि भारत का कोई भी राज्य सरकार हो सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट हो सकती है, is empowered to extend the provision. अब उसको एम्पावर किया गया कि ये प्रोविजन को एक्सटेंड कर सके of the employees state insurance act to various classes. कौन कौन से क्लासेस होंगे स्टूडेंट्स? वो है एक तो आपका एस्टेब्लिशमेंट्स, इंडस्ट्रियल, कमर्शियल और द एग्रीकल्चरल या फिर अदरवाइज। क्लियर है? आगे चलूं, अब यहां पे क्या लिखा है यहां पे कि एलिजिबिलिटी फॉर द एम्प्लॉयज क्या रहेगा। आप देखें कि the existing wages limit for the coverage under the act वो कितना है, 21,000 पर मंथ का, और 25,000 रहेगा person with disability. Correct. Even क्या लिखा, जो आपका सेल्फ फाइनेंसिंग स्कीम है वो भी आपका ईएसआई स्कीम के अंदर ही आ गया। इस फाइनेंस बाय द, ये कंट्रीब्यूशन होगा, सेल्फ फाइनेंसिंग स्कीम कंट्रीब्यूशन है एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉय दोनों की तरफ से, करेक्ट। और ये हमने देखा भी है in the pandemic of the COVID 19 और in June 2020 government has reduced the rate of contribution under the ESI Act. कितना? फ्रॉम 6.5% से 4%, और कंट्रीब्यूशन रिड्यूस कर दिया गया 4.75% से 3.25% का, एंड एम्प्लॉयज कंट्रीब्यूशन रिड्यूस कर दिया गया 1.75% से 0.75% का। क्लियर है स्टूडेंट्स? और अगर मैं यहां पे बात करूं इसके बेनिफिट्स का कि the covered employees and their dependents, जो कवर किया गया एम्प्लॉय को और उसके डिपेंडेंट्स को, वो एलिजिबल हैं for a host of benefits including cashless medical care service. आप कैशलेस मेडिकल केयर सर्विस की फैसिलिटी को अवेल कर सकते हैं, sickness benefits, maternity benefits, employment injury benefits, sorry dependent benefits in case of death due to sorry due to employment injury या फिर अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स। क्लियर है? तो ये है इसके बेनिफिट्स ईएसआई स्कीम के। अगर आगे चला जाए तो क्या लिखा कि जो आपका एम्प्लॉय है वो कवर कर रहा है under the employ state insurance act scheme के अंदर, sorry, are also entitled to the unemployment allowance, बिल्कुल है। और यहां पे लिखा there are two types of allowances unemployment के आधार पे, एक है आपका अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना और एक है आपका राजीव गांधी श्रमिक कल्याण योजना। अब स्टूडेंट्स यहां पे आप लोग थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन कीजिए अबाउट द अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना के लिए। तो देखिए, अरे एक मिनट, अब देखें what do you mean by A B Y V K. देखिए यहां पे तो क्या चीज है, लिखा गया कि इंट्रोड्यूस कर, कर दिया गया था कब इसको, फर्स्ट जुलाई 2018 में इसका। क्लियर है स्टूडेंट्स? और अगर मैं सेकंड की बात करूं, इसी के under, under it unemployment benefit is paid to the workers covered under the Employment State Insurance Scheme. हालांकि मैंने लिखा कुछ नहीं है, सिर्फ वही चीज को फिर से दोहरा दिया, रिपीट कर दिया कि 1 जुलाई 2018 में इसकी संगठना कर दी गई थी और इसी स्कीम के अंडर ये आ गया ईएसआई स्कीम के अंदर कि हमने अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स देने हैं। एक ये आपका स्कीम था, दूसरा था राजीव गांधी श्रमिक कल्याण योजना। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? को, कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़े तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है प्लेसिड ट्रायल्स। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 2 के लिए। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो शुरू करूं। यहां पे शुरू किया गया सबसे पहले कि द प्लेसिड ट्रायल क्या है, a multi central randomised controlled trial है ये आपका। Clear? Has shown the use of the convalescent plasma यानी कि CP as a therapeutic for the COVID-19। अब students, what do you mean by convalescent plasma, जिसको सीपी बोल दिया गया, थोड़ा सा पढ़ पढ़ा देता हूं, फिर मैं सीपी के ऊपर डाटा एड ऑन करवाऊंगा आपको। यहां पे लिखा कि patient showed no positive effects and did not improve the outcomes of the patient. Okay, तो क्या है यहां पे कि जो द रैंडमाइज्ड कंट्रोल ट्रायल है, जिसको आपने आरसीटी बोल दिया, इज अ ट्रायल, वो एक ऐसा ट्रायल है in which subjects are randomly assigned to one of two groups, यानी कि एक रहेगा one experimental group receiving the interventions that is being tested and other दूसरा ग्रुप कौन सा रहेगा, कंपैरिजन ग्रुप या फिर जो कंट्रोल करेगा receiving an alternative treatments. Clear है? बेसिकली क्या चीज है, जो प्लाज्मा थेरेपी हमने यूज किया था to handle the serious COVID 19 patients. Clear है? तो यहां पे बढ़ते हैं आगे, क्या लिखा गया कि जो आपका कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा जिसको सीपी बोल दिया गया, extracted from the blood of the patient recovering from the infection is a source of antibodies against the infection. जो कोविड 19 से रिकवर हुए ह्यूमन बीइंग्स हैं, कुछ देर के बाद उनका प्लाज्मा ले लिया जाता है और वो प्लाज्मा सीरियस कोविड 19 पेशेंट्स को इंजेक्ट किया गया है। क्यों? क्योंकि एंटीबॉडीज ट्रांसफर करना है, डिफ्यूज करना है एक तरह का। क्लियर है? तो वो चीज है। तो आगे देखिए, यहां पे लिखा गया कि जो ब्लड डोनेट किया गया by the people who have recovered from the COVID 19 has antibodies to the virus that cause it. Correct है? और लिखा the donated blood is proceeded to remove the blood cells, okay, and leaving behind the liquid, जिसको आपने बोल दिया प्लाज्मा एंड एंटीबॉडीज। ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा स्टूडेंट्स।
and antibodies, और लिखा these can be given to the people with the COVID-19 to boost their ability to fight the virus. Correct? आगे चलें तो यहां पे लिखा गया जो प्लाज्मा है जो डोनेट करना है would have to be documented case of COVID-19 and healthy for the 28 days since the last symptom. 28 days recovery होने के, सॉरी, आफ्टर द, जब वो नेगेटिव रिपोर्ट आ जाएगी एक ह्यूमन बीइंग की तो उसके 28 डेज के बाद वो प्लाज्मा डोनेट कर सकता है, यहां पे ये बोला गया। क्लियर? इवन यहां पे मैंने ये भी आपके लिए मेंशन किया कि ICMR, Indian Council of Medical Research ने बोल दिया कि वो एक पैन इंडिया ट्रायल करने जा रहे हैं कॉल्ड प्लासिड, इंपॉर्टेंट है जी, clear, to see plasma therapy efficiency to treat the moderately ill patients. Clear? Status क्या रहेगा? ट्रायल रिजल्ट्स पे है being evaluated. Okay, second point देखा गया कि Maharashtra medical education department doing a trial called Platina. जब महारा-, ये इंपॉर्टेंट रहेगा Prelims से अगेन मैं बात कर रहा हूं क्योंकि महाराष्ट्र के मेडिकल डिपार्टमेंट ने इसको प्लेटिना बोल दिया to study its role in treating the critical patients. Clear है? और plasma units collected under the project plasma कितने आए? 750। इंस्टीट्यूट पार्ट ऑफ ट्रायल 21 हुए और पेशेंट्स टू बी एनरोल 500। सबसे पहले की बात की गई है जब हमने ये प्लासिड को लेकर आए थे। क्लियर स्टूडेंट्स? आगे बढ़ते हैं। तो प्लासिड ट्रायल्स है क्या चीज, देखिए यहां पे लिखा गया कि ये कंडक्ट किया गया था by the Indian Council of Medical Research ICMR के द्वारा। क्लियर? और इसका एम था टू इन्वेस्टिगेट द सीपीटीज यानी कि effectiveness for the treatment of the COVID-19 patients. Correct? Even लिखा कि it is first and the largest randomized control trial, ये सबसे पहला बड़ा और रैंडमाइज्ड कंट्रोल ट्रायल था to be completed in the world. Important. Okay, आगे लिखा कि जो ये ट्रायल था, अब ट्रायल के results indicate that no difference in the 28 days mortality, यानी कि estimate of the death in 28 days after entering the hospital for the specific conditions, या फिर और progression of COVID-19 from moderate to the severe, यानी कि जो मॉडरेट से severe conditions हो रही थी पेशेंट्स में, treated with the CP, plasma therapy था उनके लिए, along with the basic standard care compared to the basic standard care alone. Clear है? आगे क्या लिखा, while the use of CP seem to improve the resolutions of shortness of the breath and fatigue, In patients with moderate COVID-19, यानी कि this did not translate into the reduction in 28 days mortality या फिर progression to the severe diseases, correct? आगे बढ़ता हूं तो यहां पे इंपैक्ट्स क्या आए इस चीज के, जो फाइंडिंग्स हमारे पास लिखा गया कि ICMR is now considering removing the option of CPT from the national guidelines, okay? और जो आपका प्लाज्मा थेरेपी है as a treatment for the COVID-19 in India lead to the questionable practice such as calls for the donors on the social media, sale of the covalent plasma on the black market. यानी कि अब ये एक चैलेंज आ गया, कमी पड़ रही थी, सोशल मीडिया में पूछा जा रहा था कि प्लाज्मा चाहिए, ब्लैक मार्केटिंग शुरू हो गया था प्लाज्मा का। Although CP is a safe form of treatment when transfused in accordance with the regulations, it involve, इसके अंदर क्या है, resources intensive processes, processes such as plasmapheresis, यानी कि separating the plasma from the blood cell, जिसको बोलते हैं क्या, प्लाज्माफेरेसिस, ओके। फिर आया प्लाज्मा स्टोरेज, एक आता है measurement of neutralizing antibodies and limited number of institutes such as have the capacity to undertake these procedures in a quality ensured manner. हमारे पास इंस्टीट्यूशंस भी कम थे जो एक क्वालिटी एश्योरेंस मैनर से ये ट्रीटमेंट कर सके, ये थेरेपी कर सके। However, experts have held that guidelines are not necessarily binding and it is too early to dismiss the convalescent plasma therapy. Clear है स्टूडेंट्स? तो स्टूडेंट्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास आगे भी न्यूज है, but due to the time permit मैं आज का सेशन यहीं तक रोकता हूं और आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफी अच्छा लगा होगा। सो प्लीज इसको मैक्सिमम रेट कीजिए और व्यू कीजिए। क्लियर है? और कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। Thank you students.